अस्सालाम अलेकुम वालकम तूमाच चनल आज हमने अंगरखा में मैक्सी तैयार किये यह फ्रेंट है वहारा और यह इसकी बैर काया है इसमें यहां पर बोड़ी दिये और यहां पर चुन दिये हमने ठीक है चुन के दाथ हमने इसकी लेज भी लगाई है यहां गले में अभने सारी लेज लाई हे अंगर गाय स्टाइल में यह अस्तर अपर आलगे उपर नैट का अपर् आ अमारा आ अलगे और नीचे का अस्तर ना जाएक है और सिरिफ हमने आर्मॉल से ओन ंना करे इसकी कैन के लागाई है चलिए शुरू करते हैं मैकसिम में कैस तरह तइयार हगी है यह हमार पस नेटे कट दाने वाली धाई ग सबसे पहले हम इसका अस्तरगार पेंगे यह देखें यह डबल किया हुए मैंने कपड़े को यहां से ठीक है यह मार डबल है यहां सभी मैं इसी तरह डबल कर लूँगा जो हमारा अंगर खाया गेर है वह हमारा वन साइट अच्छतिस इंच है तो यह मैंने डबल किया हुए तो अठारा इंच हमारा यहां पे गेर हा है अब इसकी सबसे पहले हम लंबाई देख लेंगे लंबाई हमारी 41 इंच तयार है नेट वाली अंगर खेगी तो यह देगे 49 इंच आ लिए ठीक है एक ताली सिंच हमारी तयार है नेट वाले अंगर केगी और यह अस्तर की आ रही उन्ताली सिंच अरतिस इंच इसकी तयार होगी हमारे नेट वाला अंगर का इसके नीचे फिनिशिंग लगेगी चोड़ी तो यह कवर हो जाएगा इसमें ठीक है इसके हम निशान लगाएंगे उपर हम यहां से सिधा कर लेते हैं यहां से इसे शेव दे देंगे डाउन कर देंगे ही हम चोटी बच्ची का बनार सकरीवन 8 सागी बच्ची एठीक है इसका आरम न हुलम चे इंच पर याट आ है ते वेस्ट का निशान अंगरा निशाद कुछ भी नधाला ये तो नीशान हम इससके शोलडरे साधे बाररा इंच जैसे हम इस सभा अचहुंद पे निशान लगा लेगे सभा 6 नगी नोगे सभा 6 नो तो तयार हो इसमा 9 इंच डबाो रख लेंगे 2016 अट यहद्ञ व को सवा 6 निशान लगा आधा वर रख लेगे तो इस साथ इंच पे में इसे निशान लगा लूँगा और वेस्ट है हमारा 13 इंच वनसाइट इसे में लगा लूँगा साड़े 6 इंच पे निशान यह अंदर की तरफ शेव दे देंगे आए आए इस वे वेसे हम बना रहे अंगर खांए लेकिन इसका अस्तर है अस्तर में कोई अंगर का शेव नहीं दे रहे हैं ठीक है रहे हमस पार कुछ इसकर यह बना रहा हैं इसकी के खांदें से ओपिन रहे हैं आए इसके कटिंग कर लेंगे यहां से पहले किकले कर ले थे क्यूंकि हमने दोनों एक साथ बचा आए तो अब यहां से हम इसे बेक को अटा लेंगे इसकी यहां से फ्रंट की कटिंग करेंगे यहां से हम दोनों को बरावर काट लेंगे यहां से इस तरह अलकादा शेफ देंगे यहां अस्तर कट गया अब हम इसका नेट का पीस काटेंगे अंगर फ्रंड में अलग-अलग कर लेंगे अब हम इसका नेट का पीस पीछाएंगे सबसे पहले हम इसकी लंबाई निकालेंगे हमने जो अस्तर काटा ना उसमें बॉड़ी नहीं काटी लेकिन इसमें बॉड़ी अलग से लागा नहीं है क्योंकि इसकी बॉड़ी वाले जवाप हम इसकी चुन देंगे इसकी तेरा ही हम पहले यहां से नीचे से निकाल लेते जो हमने बॉड़ी रखने उपर ठीक है इसके बाद 41 इंच हमें लंबाई तयार चाहिए तो हम 42 इंच पर इसकी कटिंग कर लेंगे तोड़ा सा बड़ा ही गाट लेते हम ठीक है इस फूल से गाट लेते हैं तीस इंच आए ठीक है इसी तरह नापते जाना में तीस इंच होना चाहिए हमारा क्योंकि फूल आगे पिछे भी हो सकते हैं ठीक है अब हम इसकी बॉड़ी काटेंगे हम फ्रेंड की बॉड़ी काटेंगे इसे इसकी पेले हम लंबाई के निशान लगा देते हैं जो बॉड़ी हमें रखने हैं तेरे इंच हमारी तैयार होगी 14 पे इसके निशान लगा देंगे यहां कि अगर्खा बनाना यहां से हमारा तीन इच का गैप होना चाहिए हम इसे चार इंच का रखते हैं लेकिन बच्ची है तो इसलिए हम तीन इंच का गैप रख रहे हैं आप कि यह तीन इंच के गैप आगिया हमारा ठीक है तो इसे यहां पर इसी तरह सेट कर गए यहां पर हम इसकी कटिंग कर लेंगे यहां से भी कटिंग कर लेंगे अब यह अब हमारी फ्रेंट की बोडी होगी हम बैक की बोडी गाड लेंगे कि अब आप कि अब और प्रेंट की बोडी गाड लेंगे कि यह चोड़ान के मैंने इंशान लगा लिए इसका कि यह हमारी बैक की बोड़ी भी कट गई अब जो हमारे नीचे का गेर यह हमने काटा था इसके नीचे का गेर अब सबसे पहले हमें इसके नीचे फ्निशिंग देनी है इस बोड़र के नीचे हमने फ्निशिंग दे नी है इतनी यह देखें चार इटकरीमन चूड़ी हमारी फ्निशिंग आएगी तो हम इसके तक्रीवन छेंच कपड़ा गाट लेते हैं ठीक है ठीक है छेंच चुड़ी पट्टी काट दूना फिर मैं आपको इसको जमाना बता तो इसे प्रिक करवाना है पटी गाट लें ठीक है चेंच चूड़ी पटी गाट ही मिने इसकी यहां पर इसे इस तरह सेट करेंगे कि यह कपड़ा हम यहां पर थोड़ा सा द्रहने देंगे क्योंकि जब एप्लिक होगी तो इसे पकड़ने में असानी होगी थोड़ा था इसलिए मैंने इसे पट्टी को चोड़ा काटा है यहां पर इस-स टार ने रखके हम इसे ठांके लहाँ लेंगे लुए आए् जिए मे बहुत से लोग तो इसे असे ही रहने देते हैं फिनीशिंग नहीं लगा तरह से इसमें हम फिनीशिंग लाए है इसमें तो इसे怎么 आ जबीघा रह होगीable कि मेंने नीचे कटवर्ध कर वाली ऐसे ठ्लिक कर वाले सा दिए कि ऀस इस चाइड मेंने कप्ड़े को मौड के तुर्पाई कर दिए भूरी कि यह हमारा कटवर्प भी हो गया और तुर्पाई भी हो गया इसे हम अटा लेंगे बॉड़ी को जोड़ेंगे हमारी फ्रेंड की बॉड़ी है और यह हमारी बैट की बॉड़ी है कि यहां पर इसका गलग आते हैंगे फ्रेंड की बॉड़ी के सिर्फ यह फ्रेंड हमने तीन इंच बढ़तावा रखा तो पहले हम इसे निशान लगा लेते हैं यहां पर इसके बाद में इसे पांच हिंच खत्रों से निशान लगाते हैं मतंड पनी इंच पर इंच पर निशान लगा। पॉड़ इंच पर दृण के दूग इसे निशान लगा आता है वियासे में से इस तरह शेव देदूंगा वी शेव इसकी कटिंग करनूंगा इसा इसकी में साइडु पर स्लाय लगा कि एमने साइडु उंकु आति तकवीव semana 21 disease इसथ ass तरह 24 इंच गार घंजए और नीचे की की बिझारी इसे में। अगोativa प्रपांबे दिस एंगे आ आ यहा पर छुन थेगे, में ऩुट टून तायार होनी चाहिए जितना भी कपड़ शुटिस तैंथलंस की चुन मेंसे कभर करना है इस तरह हाम चुन दे देंगे चुन और लूड यह मैंने चुन दे दिए इसे, ठीक है, यह मैंने डबल कर लिया इसे, वह यह देखें, 17 इंचार ही हमारी चुन, अब हम बोडी इसके साथ जोड रहेंगे, यहाँ पे इसतरा हम पूरी बोडी हैना आलराम जोड लेंगे चे, अब इसका दबाओ थोड़ा थाम कम कर देंगे, वह इसलिए के हमारी लेस पतली है, जब इसे उपर की साइट पर हम लेस लगाएंगे तो यह दबाओ हमारा दिखना नहीं चाहिए, इसी लेस के नीचे हमारा दुजा है, अब यहां पर हम इसे लेस रखेंगे, इस तरह लेस रखेंगे, इस तरह लेस के दोनों साइट पर हम सिलाई लगा लेंगे, अब इस लेस लगा दी, ठीक है, पूरी पीछे दे घुमती भी इस तरह हमारी आलराम पूरी हमारी लेस, हुआंपे में गले को इस तरह सेट करना है और यहां पे कट लगा लगा वरे को अब सा outta यहां प्र lenysis लगा है यहां पर हम इसे प्रवार ने uda को यहीं से शुरू करें, इस तरह हमारी लेसा बेड़ीब भीजिछी हमानी लाइे हा बीजिटन कर तो हमारी लेस बेडे़ी यहां यहां पर बाई लागा लिशी हमाने लेसे लागे लागे लगाוש है यह देगें मैंने एक साइड पर लगा लिया अब दूसरी साइड पर जम लगाएंगे नीचे से शुरू करेंगे यह हमारी उटी साइड आ गई तो इसे यहां से हम लेस लगाएंगे दो रहाँ हम लो म YE लगा औा भफ इस लेगे यह हम लोग गई्साइड पर लागप Cसा रफिंडों के रहाँछ पर जिवा पर । कि मैंने लेस लगा लिए इस पे ठीक है और इसके अंदर वाली साइट पर मैंने फिनिशिंग लगा लिए लाइज, लेकिन बेक का इक साध जॉइंड करके अस्थ बाद में इसका एक साथ गला बनाएँगे तो इसका जो हमने गला गाटा तो उपर दें 5 इंच हमारे गला तैयार होगा उपर तें और यहां से डीप तैयार होगा तो अस्तर के लिए गला गाटेंगे तो आधा बढ़ जाएगा तके गला नियाँ और यहां नीचे से रखेंगे 47 इंच-टीक है । तब सम्सार यह साथ रख लेंगे ताकि यह गला जो नहीं सीहा हूँ है। अस्तर भे जैत करें इसके गललट लेंगे। फिर रमस्त के दाथ जूइंट कर लेंगे। यहां पे इसे टांका लगा देंगे गले वे अब बाद में बताहूंगा। आपको मैं गला काट के दिखा देता हूं आपको अब यह हमारी बुख्रव है ठीक है यह यह पांच ही हमने इसका नेट का गला काटा था तो यहां से में इसे दो सुझ बढ़ा रहा हूं और यह से विभूर रहे है यहां से इस्से एक बत्त कर देखें शाया हाँ तो पर वे दो धाब भी पर सब्राएंगे यहां से शेप इन कर दो दो जया हमें ग्यारा पर पहलों जो शेप हमारा नेट में आरहातए अ अट लुक हो स आ हो DESерж होप्र पर दो लिया है यह अपने गरा काट लिया ठीक है इसका बैक का गरा भी इसी तरह काट लेंगे अब आप बैक का गरा बच्ची के साब से जितना भी रखना चाहें आपको रख रहें अब यह दोनों गोले वेक फ्रंट के कपड़े पे चिपका लेंगे यह देखें मैंने गले चिपका लिए कपड़े बें ठीक है इसके साइट पे मैंने स्लाई भी लगा दी हुआ हम पहले फ्रंट का गला लगाएंगे है यह हमारा निचे का अस्तर है कि अ हुआ है कर इस सेंटर मिला लेंगे नीचे से भी ऑपर यहां पर इसी स्लाई लागा लेंगे है या मारा ट्रंट का गला रग गया ठीक है अब ये देगें है है ये नीचे आगे हमारा इसे इस लेस्ट से नीचे आ रहे हैं यहां से भी हमारी कंदी ब्रावर है और यहांसे भी थुड़ा अच्छे आगा निया भार ने कंवेश और इस दो यहां पिन गला निंगर है पिए। और दूसरी साइड पे पिए त्पिन Okay इसाइड पे यहां पर इस्तना अश्यवान लगा लेंगे ठीके। अब ये देखर मैं अस्तर को फ्रंट से जोड दिया हूँ जोड़ दी मैंने इसकी और बैक का भी जोड़ दिया मैंने अब हम बैक के गला लगाएंगे यह गला लगा लेंगे उसके बाद मस्तर की साइड़े बन कर लेंगे यहां पर इसके सेंटर कर लेते यहां बहां पर लेते एक साइड की मैंने आपको इसलाई लगा के दिखाये दिए ठीक है अस्तर की दूसरी साइड की इसी तर हमने इसलाई लगा लिए अस्तर की तो नीचे हमने इसके केन लगा दी अस्तर पर ठीक है यह देगें यह देखे इसके बाद मैंने इससे एस्तर के साथ जॉइंट कर दिया यहां से वारे तक्रीब हरे एक से जबेड़ इंच का गैप होता है अस्तर और केन गैप इस तरह गैप आया थे ताकि बाहर ना जल गए आपकी मर्जिया लगाएं या नहीं लगाएं कहिंके ठीक है अब लगा लेंके तो भूल जाता है नीचे से और ये मैंने स्लिव्स लगा लिए इसके स्लिव्स के आगे मैंने लेस लगा लिए ठीक है